हेलो फ्रेंड्स, अगर आप गौतम बुद्ध जी की कहानियाँ सुनना चाहते हैं, इन टॉपिक में से कोई भी सीखना चाहते हैं, प्लीज़ हमारे channel को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो हमने ऑलरेडी पब्लिश किए हुए हैं और गौतम बुद्ध जी की कहानी हम डेली पब्लिश करते हैं। तो आज की कहानी का नाम है व्यक्ति को धैर्य रखना चाहिए। गौतम बुद्ध के जीवन से जुड़े कई सारे प्रसंग हैं, जिनमें से सुखी जीवन और सफलता पाने के सूत्र छिपे हैं। अगर आप इन सूत्रों को जीवन में उतार लिया जाए तो हम कई परेशानियों से बच सकते हैं और किसी भी लक्ष्य तक पहुँच सकते हैं। ऐसे ही आज हम आपको अपने जीवन से जुड़ा एक ऐसा प्रसंग बताने जा रहे हैं जिसमें बताया गया है कि आप अपनी लाइफ में कैसे सफल हो सकते हैं। एक बार बुद्ध अपने शिष्यों के साथ किसी गांव में उपदेश देने जा रहे थे। गांव पहुंचने से पहले रास्ते में उन जगहों पर जगह-जगह बहुत सारे खड्डे खुदे हुए थे। महात्मा बुद्ध का एक शिष्य उन गड्ढों को देखकर सोचने लगा कि इनका रहस्य क्या है। उसने बुद्ध से पूछा कि हे तथागत, कृपया मुझे इन गड्ढों का रहस्य बताएं। एक साथ इतने सारे गड्ढे किसने और क्यों खोदे हैं? गौतम बुद्ध ने शिष्य को जवाब दिया कि किसी व्यक्ति ने पानी की तलाश में इतने सारे गड्ढे खोदे हुए हैं। अगर वह धैर्यपूर्वक एक ही जगह पर खड्डा खोदता तो उसे पानी अवश्य मिल जाता, लेकिन वह थोड़ी देर तक खड्डा खोदता और पानी न मिलने पर दूसरी जगह पर खड्डा खोदने लग देता। इस कारण उसे कभी भी पानी, कहीं भी पानी नहीं मिला। ऐसे में बुद्ध ने अपने शिष्यों को समझाया कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी काम में सफल होना चाहता है तो उसे कड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन कड़ी मेहनत के साथ उसे अपने स्वभाव में धैर्य भी राय धैर्य भी बनाए रखना चाहिए। कभी-कभी लंबे समय तक मेहनत करने के बाद ही सफलता मिल पाती है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति को धैर्य रखना चाहिए, तभी सफलता मिलती है। इस कहानी से हमें सबक मिलता है कि हमें अपना धैर्य कभी नहीं खोना चाहिए। जो भी काम कर रहे हैं पूरी लगन के साथ करें, आपको सफलता जरूर मिलेगी। तो अगर आपको मेरी ये कहानी पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे channel को सब्सक्राइब करें। मोर वीडियो के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में देखें। Thank you so much.